साथियों स्वागत है साहिल गुरकपूरी के बलाग में आप सभी को सलाब नमस्ते आदाग आज हम चल रहे हैं एक और गाउं के तरफ तो बने रहे हैं मेरे वीडियो के अन तक इस वक्त हम महराजगन जिले के पनीरा छेतर में हैं और पनीरा छेतर के रजवडा के लाइन टोला पर हैं चोटा सा गाउं है और बहुत खुबसूरत है तो हम आपको लेके चलते हैं पिछले कैमरे से दिखाते हैं तो बने रहे हैं मेरे वीडियो के अन तक यज बता हैो, इस हम के दोम पर पे जब जब कर में लों हो करी कोरी हो कर्मा थे लोहादन और रखन समिछी निया हो जचाज के तूल रते रूंडते है ä जुड़ हम थे शअ का शपर रखनों हि कर दो कर दो साथ्यों इस वक्त गेहूं की कटाई हो रही है बड़ी व्यापक पैमाने पर आप देख सकते हैं और ये जो है तीन महिना या चार महिने का फसल होता है गेहूं का जो कट रहा है पीछे देख सकते हैं बहुत सारे अभी प्लाट बाकी है अब कटने के लिए लेकिन अधिक्तम कट चुका है और ये करीबो जो कटाई है दस पंदरह दिन या एक महिना उड़कर पूरे जिले में चलेगा उसके बाद फिर ये पूरा गर्मी का मौसम आएगा चिचिलाती धूप का मौसम आएगा और ये मौसम बहुत खतरनाक है हम लोगों के लिए क्यों कि गर्मी का मौसम है सभी लोग गर्मी से परसान होकर अपने अपने घरों में रहते हैं और उस वक्त धूप में निकलना अभी भी एतनी तगड़ी धूप है कि बाहर निकलना बड़ी मुश्किल हो रहा है लेकिन फिर भी हम वीडियो बनाने के ल हुआ है हुआ है हुआ हाँ अधियो आज का मेरा जो बुलाग है रजव्रा लायन पूर का छोटासा गाहों है और है तो आपको आज का ये बलाग कैसा लगा और ये छोटा सा गाउ है बहुत जादा घर नहीं यहां पर है लेकिन सभी लोग अपने काम में वेस्थ हैं वेस्थ होने का कारण यह है कि गेहूं हो चुका है और गेहूं की कटाई वटाई होना शुरू हो रही है तो आप सभी लोग हमारे वीडियो के अंतक बने रहें इसी के लिए आप सभी लोगा धन्यवाद तो हम फिर आप से जादत चाहते हैं आप सभी को सलाम नमस्ते अदा बाई बाई